हर देशवाजी का सपना उसमें प्रतिमिंबित हो रहा है हर देशवाजी का संकल्प उसमें जलकता है युवा हो, बुजुर्ग हो, गाउं के लोग हो, शहर के लोग हो, किसान हो, कामदार हो, दलीद हो, आदिवासी हो, पहारों में रहने वाले लोग हो, जंगल में रहने वाले लोग हो, शहरों में रहने वाले लोग है हर किसी ने 2047 में जब बेश आजादी का सो साल मनाएगा तब तक विश्षित भारत के लिए अनमोल सुझाव दिये हैं और मैं जब इन सुझावों को देखता था मेरा मन प्रसंद हो रहा था उन्होंने क्या लिखा कुछ लोगों ने कहा कि दुनिया का स्किल्ड केपिटल बनाने का सुझाव हमारे सामने रखाव 2047 विश्षित भारत के लिए कुछ लोगों ने भारत को मैनिफेक्चरिंग का गलोबल हब बनाने के लिए सुझाव दिया कुछ लोगों ने भारत के हमारी उनिवर्सिटी ग्लोबल बने इसके लिए सुझाओ दिया कुछ लोगों ने ये भी कहा कि क्या आजादी के इतनी सालों के बाद हमारा मीडिया ग्लोबल नहीं होना चाहिए कुछ लोगों ने ये भी कहा कि हमारा स्किल्ड हुआ विश्व की पहली पसंद बनना चाहिए कुछ लोगों ने सुझाओ दिया मारत को जल्द से जल्द जीवन के हर छेत्र में आत्मंदिर भर बनना चाहिए कई लोगों ने सुझाओ दिया कि हमारे किसान जो मोटा अनाच पादा करते हैं जिसको हम स्री अन्न कहते हैं उस सूपर फूर को दुनिया के हर डाइनिंग टेबल पर पोँचाना है हमें विश्व के पोशन को भी बल देना है और भारत के छोटे किसानों के भी मजबूती देनी है कई लोगों ने सुझाव दिया कि देश में स्थानी अस्वराज के संउताओं से ले करके अनेक की काईया है उन सब में गवननस के रिफॉर्म की बहुत जरूरत है कई लोगों ने लिखा कि न्याय के अंदर जो विलंब हो रहा है उसके प्रतिचिंता जाहिर की और ये भी कहा कि हमारे देश में न्याय व्यवस्ता में रिफॉर्म की बहुत बड़ी जरूरत है कई लोगों ने लिखा कि कई ग्रिन फिल्ड सिटीज बनाने की अब समय की मांग है किसे ने बढ़ती हुई प्राकृति आपड़ाओं के बीच शासन प्रतासन में कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए एक अभ्यान चलाने का सुझाव दिया बहुत सारे लोगों ने ये सपना भी देखा है कि अंतरिक्ष में भारत का स्पेस टेशन जल्द से जल्द बनना चाहिए किसे ने कहा भारत की जो पारंपारिक ट्रेडिशनल मेडिसिन है हमारी आउसदी है दुनिया जब आज अग होलिस्टिक हेल्ट केर की तरफ जा रही है तब हमें भारत की पारंपारिक आउसदिया और मेलनेस हब के रुपे भारत को विक्सित करना चाहिए कोई कहते है कि अब देर नहीं होने चाहिए भारत जल्द से जल्द दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी एकॉनोमी बनना चाहिए साथियों मैं इसलिए पढ़ रहा था कि मेरे देश वाचियों ने सुझाव दिये मेरे देश के सामाने नागरिक ने ये सुझाव हमें दिये है मैं समझता हूँ जब देश वाचियों की इतनी विशाल सोच हो देश वाचियों की इतने बड़े सपने हो देश वाच्यों के इन बातों में जब संकल्प जलते हो तब हमारे भीतर एक नया संकल्प द्रड़ बन जाता है हमारे मन में आत्म विश्वात नहीं उचाई पर पहुंच जाता है और साजियों देश वाच्यों का ये भरोसा सरफ कोई intellectual debate नहीं है ये भरोसा अनुभव से निकला हुआ है ये विश्वास लंबे कालखन के परिशम के परदावर है और इसलिए देश का सामान ने मान भी याद करता है जब लाल किले से कहा जाता है कि हिंदुस्तान के अथारह हजार गाओं में समय सिवा में बिजली पहुँचाएंगे और वो काम हो जाता है तब भरोसा मजबूत हो जाता है जब ये तैय होता है का आजहादी के इतने सालों के बाद भी डाई करोर परिवार ऐसे हैं जहां बिजली नहीं है वो अंदेरे में जिंदी की विज़ारते हैं डाई करोर घरों में बिजली पहुच जाती है तब सामान ये मानवी का भरोसा बढ़ जाता है जब लार किरसे स्वच्च भारत की बात कही जाए तब इस देश के अगरीम हरोर पंग्ती में बैठे विये लोग हो गाउं के लोग हो गरीब बस्ती में रहने वाले लोग हो छोटे छोटे बच्चे हो हर परिवार के अंदर स्वच्चता क्या वातावन बन जाए स्वच्चता की चर्चा हो स्वच्चता के संदन में एक दूसरे को रोक तोकने का निरंतर प्रयाद चलता रहे मैं समझता हूँ कि ये भारत के अंदर आई हुई नई चेतना का प्रतिविम है जब देश के सामने लाल के लिए से कहा जाए कि आज हमारे परिवारों में तीन करोर परिवारों से हैं जिरके घर में नल से जल मिलता है आवशक है हमारे इन परिवारों को पीने का शुद्ध पानी पहुचे जल जीवन मीशन के तहट इतने कम समय में नए बारा करोर परिवारों को जल जीवन मीशन के तहट नल से जल पहुच रहा है आज पंदरा करोर परिवार इसके लाभारती बन चुके है हमारे कौन लोग बंचित थे इन वेवस्ताओं से कौन पीछे रह गए थे समाज के अगरिम पंक्ति के लोग इसके लिए अभाव में नहीं जीते थे मेरे दलीत, मेरे पीडीत, मेरे शोशीत, मेरे आदिवासी भाईबेन मेरे गरीब भाईबेन, मेरे जुगी जुपनी में जिन्दी की विजादने वाले लोग बोही तो इन चीजों के अभाव में जी रहे थे हमने अनेरे कैसे प्राथवी के आवस्ताओं की पूर्ती के लिए जो प्रयास किया और उसका परणाम हमारे इन सारे समाज के बंदूओं को मिला है हमने वोकल फ़र लोकल का मंत्र दिया आज मुझे खुशी हैं कि वोकल फ़र लोकल ने अर्थ तंत्र के लिए एक नया मंत्र बन गया है हर डिस्ट्रिक अपनी पैदावर के लिए गर्व करने लगा है वन डिस्ट्रिक वन प्रोडुक का माहुल बना है अब वन डिस्ट्रिक वन प्रोडुक को वन डिस्ट्रिक का वन प्रोडुक एक्सपोर्ट कैसे हो उस दिशा में हर जीले सोतने लगे है renewable energy का संक्रप लिया था G20 समों के देशों ने जितना किया है उससे जादा भारत ने किया है और भारत ने उर्जा के खेत्र में आत्मनिर भर मनने के लिए global warming की चिंताओं से मुक्त पाने के लिए हमने काम किया है सात्यों देश गर्व करता है आज जब फुनकेक की सभलताओं लेकर पुरा विश्व भारत से कुछ सीखना समझना चाहता है तब हमारा गर्व और बढ़ जाता है सात्यों हम कैसे भूल सकते हैं कोरणा के वो संक्रकाई विश्व हमें सबसे तेज गती से करोरों लोकों को vaccination का काम हमारे इसी देशों में हुआ यही देश है जो कभी आता ताई आतंकवादी हमें आकर के मार के चले जाते थे जब देश की सेना surgical strike करती है जब देश की सेना air strike करती है तो देश के नवजमानों का सीना उंचा हो जाता है तन जाता है गर्व से भर जाता है और यहीं बाते हैं जो आज एक सो चालिस करोर देश स्वाच्यों का मन गर्व से भरा हुआ है आत्म विश्वाच से भरा हुआ है साथियों इन सारी बातों के लिए एक सुविचारिक प्रयास हुआ है रिफोम की परंपरा को सामर्थ दिया गया है नकर तरीकों के नकर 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 लेकर के और जब राज नितिग नेत्रुत्व की संकल्प शक्ति हो दर्ड़ विश्मात हो जब सरकारी मशिनरी उसको लागू करने के लिए समर्पन भाव से जुट जाती है और जब देश के हर नागरी उस सपने को पूरा करने के लिए जन भागी दारी करने के लिए जन अंदोलन बनाने के लिए आगे आता है तब हमें निस्षिक प्रणा मिलता ही रहता है मेरे प्यारे देश वांचियों हम ये न भूले कि देश उस परितिस्यों सभी दसकों तक भी आज आजी के बाद समय बिताया है जब होती है चलती है अरे यारे तो चलेगा हमें क्या मेहनत करने की जरूता है अरे मामला है आज ने पेड़ी दिखेगी अरे हमको मोका मिलाए यार मोच कर लो आगे वाला आगे का जाने हमें क्या कर रहा है हम अपना समय निकाल दे अरे नया करने जाओगे और कोई बाबा लूर जाए पता नहीं क्यों देश में स्टेटस को का माहूल बन गया था जो है उससे गुजाना कर लो यही का माहूल बन गया था और लोग तो कहता है रे ठेश छोड़ो अब कुछ होने वाला नहीं है चलो ऐसा ही मन मर गया था हमें इस मानसित्ता को तोड़ना था हमें विश्वास से भरना था और हमने उससा में प्रया किया कई लोग तो कहते थे अगली पीड़ी के लिए का महमाद भी से क्यों करें हम तो आज का देखे लेकिन देश का सामान नागरी ये नहीं चाहता वो बडलाव के इंतजार में था वो बडलाव चाहता था उसकी ललक थी लेकिन उसके सपनों को किसे ने तबज्जु नहीं दी उसकी आशा अकाँ शाओ को अपेशणों को तबज्जु नहीं दी गई और उसके कारा मुसीबतों को जेलते हो बुझारा करता रहा वो रिफोर्मस का इंतजार करता रहा हमें जिम्मदारी दी गई और हम ने बड़े रिफोर्मस जमीन पर उतारे गरीब हो, मिड़े क्लास हो, हमारे वंचीत लोग हो, हमारी बढ़ती जती शहरी आबादी हो, हमारे नवजवानों के सपने हो, संकल्प हो, आकांशाय हो, उनके जीवन बढ़लाव लाने के लिए रिफॉर्म का बार्ख हमने चूना, और मैं एक देश वाद्शियों को विश्वात दिनाना चाहता हूँ, रिफॉर्म के प्रति हमारी जो प्रतिबतता है, वो पिंक पेपर के एडिटोरियल के लिए सिमित नहीं है।